तो स्टूडेंट्स आज आज हम लोग जो है कि Voice का रिवीजन कर लेते हैं ताकि आप लोगों को बहुत सा जो है कि इनका जो है कि भूल गए होंगे बहुत सारे, क्योंकि बहुत दिनों से जो है कि कोचिंग बंद रही है। तो इसी स्थिति में आप लोग घर पे थोड़ा सा ध्यान दीजिए। कोचिंग बंद होने की वजह से बहुत सारी समस्याएँ आ रही है। तो देखते हैं हम लोग बहुत जल्दी लॉकडाउन समाप्त हो जाएगी तो हम लोग फिर से जो है कोचिंग फिर से आ सकेंगे तो पढ़ाई होगी। जब तक कोचिंग नहीं खुलती है तब तक आप लोग थोड़ा सा यूट्यूब के माध्यम से पढ़ाई कीजिए। तो मैं आप लोगों को आज Voice रिवीजन करा देता हूँ। Voice में हम लोग जो है कि पढ़े भी थे, बहुत सारे एग्जाम्पल भी किए थे। फिर भी एक बार मैं आप लोगों को रिवीजन करा देता हूँ ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो, है ना। तो Voice में मैंने बताया था कि तीन मार्क्स का रहता ही रहता है, तो थोड़ा सा भी अगर कंफ्यूजन रहेगा Voice में तो आप लोगों को जो है कि मार्क्स कटने की संभावना रहती है, मार्क्स कट जाएगा। और लेकिन अगर आप लोग जो है कि बढ़िया से अगर इसको तैयारी कर लेते हैं तो आप लोग ये मार्क्स जो है नहीं कटेगा। तो थोड़ा सा जो है कि आप लोग ध्यान दीजिए, तो ये हंड्रेड परसेंट श्योर है कि हंड्रेड परसेंट गारंटीड कि आपका जो है कि मार्क्स नहीं कटेगा। तो ध्यान दीजिए, मैं आप लोगों को बढ़िया से समझा दूंगा, है ना, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो आ, <clears throat> आज हम लोग देखते हैं Voice को। तो मैंने बताया था एक्टिव Voice और पैसिव Voice. मैंने आप लोगों को बताया था कि जितना भी आप लोग टेंस में जितना भी मैंने पढ़ाया या जितना भी आप लोग टेंस में पढ़े वो सभी जो है एक्टिव Voice में पढ़े थे। क्यों? क्योंकि एक्टिव Voice मतलब होता है जिसमें सब्जेक्ट की प्रधानता हो, जिसमें सब्जेक्ट की प्रधानता हो, ऐसे Voice एक्टिव Voice होते हैं। तो आप लोग जितने भी सेंटेंस टेंस पढ़ाते वक्त मैंने पढ़ाया था, सभी सेंटेंस जो है वह एक्टिव Voice में था, जिसमें सब्जेक्ट क्या होता था, जिसमें सब्जेक्ट प्रधान होता था। लेकिन पैसिव Voice में मैंने बताया था कि पैसिव Voice में ऑब्जेक्ट का वैल्यू होता है। पैसिव Voice में ऑब्जेक्ट हम लोग ऑब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट की प्रधानता देते हैं। तो आप देखते हैं इसमें कि कैसे कैसे जो जो है कि हमको बनाना है, है ना। तो इस तरह से हम लोग बाद मैंने बताया था कि जितना जैसे कि बारह टेंस आप लोग पढ़े थे, है ना, एक्टिव Voice में, है ना, simple present tense, present continuous tense, present perfect tense, है ना, और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, है ना। तो ये चार आपने प्रेजेंट में पढ़े थे और चार पास्ट में। सिंपल पास्ट टेंस, है ना, past continuous tense, past perfect tense, past perfect continuous tense. तो इस तरह से हम लोग जो है कि चार पास्ट में, चार प्रेजेंट में और चार फ्यूचर में। Simple future tense, future continuous tense, future perfect tense, future perfect continuous tense, इस तरह से बारह टेंस हम लोग देखे थे। तो बारह टेंस एक्टिव वॉइस में भी देखना है और बारह टेंस पैसिव वॉइस में भी देखना है। तो मैंने बताया था कि एक्टिव वॉइस में जो स्ट्रक्चर होता है, है ना, पैसिव वॉइस में उसका स्ट्रक्चर कुछ अलग होता है। तो हम लोग देखेंगे कि किस तरह से स्ट्रक्चर होता है, एक्टिव वॉइस में कैसा स्ट्रक्चर होगा, पैसिव वॉइस में कैसा स्ट्रक्चर होगा। इन सभी स्ट्रक्चर को देखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि एक्टिव वॉइस में किस तरह का स्ट्रक्चर का हम लोग का यूज करेंगे और पैसिव वॉइस में किस तरह का स्ट्रक्चर का यूज करेंगे। तो इस तरह से हम लोग अगर गौर से देखेंगे तो हम लोग जो है, जो है कि पैसिव बनाना भी सीख लेंगे, है ना, और पैसिव से एक्टिव बनाना भी सीख लेंगे, एक्टिव से पैसिव बनाना भी सीख लेंगे, किसी तरह की दिक्कत नहीं होगी। थोड़ा सा आप लोग क्या करना है, स्ट्रक्चर पे ध्यान देना है और टेंस को समझना है कि कौन सा वाक्य को जो वाक्य दिया हुआ है वह वाक्य किस टेंस में है, है ना। तो हम लोग आज देखते हैं simple present tense. Simple present tense का हम लोग जो है स्ट्रक्चर मैंने दिया था, सब्जेक्ट प्लस verb one या verb five, okay, subject plus verb one या verb five plus object plus rest, है ना। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं verb वन या verb five. Verb five के बारे में मैंने बताया था कि वर्ब जो verb five होता है उसमें वर्ब के साथ एस या ई एस लगता है, ये मैंने बताया है। और ये भी बताया है कि कहाँ पे एस लगेगा और कहाँ पर ई एस लगेगा, है ना। तो ये सारे रूल मैंने बताया है, आप लोग एक बार अपने नोट्स को, है ना, निकाल कर देख ले और उसका रिवीजन कर ले। आप लोगों को, है ना, बहुत ही जो है क्या कि बहुत ही ज़्यादा सरल हो जाएगा, आसान हो जाएगा। बिना आपका वर्ब फॉर्म याद किए हुए आप जो है कि टेंस और वॉइस दोनों नहीं बना पाइएगा, क्योंकि मैंने बताया था कि verb one, verb two, verb three, verb four तो जानते ही हैं, और फाइव, है ना, ये सभी का यूज होगा, है ना। पैसिव वॉइस में सारे स्ट्रक्चर में वर्ब का, वर्ब का तीसरा रूप का प्रयोग होता है, ये भी मैंने बताया था। पैसिव वॉइस में और सिर्फ और सिर्फ वर्ब के तीसरे फॉर्म का ही यूज करना है। ये क्लियर हो गया। तो अब देखते हैं हम लोग सब्जेक्ट सिंपल प्रेजेंट टेंस के एक्टिव फॉर्म में देख रहे हैं कि subject plus verb one verb five plus object plus rest. Okay, तो इसका हमको अगर पेसिव देखते हैं, पेसिव स्ट्रक्चर क्या होगा। पेसिव स्ट्रक्चर में हमने बोला कि ऑब्जेक्ट को प्रधान होता है, तो ऑब्जेक्ट को पहले क्या कीजिए, सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट जो है यहाँ पे रहेगा उसको सब्जेक्ट के रूप में लेना है, ऑब्जेक्ट एज ए सब्जेक्ट ले लेना है, प्लस है ना is am are, is am are plus V three plus object plus rest, है ना। तो ये तो आपका स्ट्रक्चर हो जाएगा पेसिव में, है ना। तो देख रहे हैं कि सब्जेक्ट के बाद verb वन या verb फाइव रहे, सब्जेक्ट के बाद verb वन या verb फाइव रहे तो वह क्या होगा, कौन सा टेंस होगा, वह सिंपल प्रेजेंट टेंस होता है। ये क्लियर हो गया कि सब्जेक्ट के बाद verb वन या verb फाइव आए तो वह टेंस सिंपल प्रेजेंट टेंस होता है। और सिंपल प्रेजेंट टेंस का जब पेसिव बनाएंगे तो ऑब्जेक्ट को क्या करेंगे, सब्जेक्ट के रूप में पहले लिखेंगे, फिर प्लस इज एम आर, है ना, इज एम आर लगेगा प्लस we थ्री, है ना, ऑब्जेक्ट प्लस रेस्ट। तो इस तरह से हम लोग जो है कि आसानी से जो है कि चेंज कर लेंगे, है ना, एक्टिव से पेसिव, है ना। तो देखिए यहाँ पे रेस्ट जो शब्द आ रहा है इसमें आप लोग कंफ्यूज होइएगा रेस्ट इसमें कैसे आएगा। तो रेस्ट में मैंने बताया था कि जो भी जैसे प्रीपोजिशन से जितने भी, अ, जो है कि वर्ड लगे रहते हैं प्रीपोजिशन से, वो सभी जो है कि रेस्ट में जाते हैं, तो उसको और, अ, जो है कि इंग्लिश फॉर्मेट में इन सबको जो है कि वाक्य के सबसे अंत में प्रायः लिखा जाता है। तो है ना, जैसे इसमें एजेंट आएगा, जैसे बाय से लगा हुआ आएगा, तो ये सभी जो है कि सबसे अंत में रखा जाएगा। तो ये चीज समझ गए। अब देखते हैं present continuous tense. Present continuous tense में मैंने बताया था कि सब्जेक्ट के बाद इज एम आर रहे, है ना, उसके बाद verb का चौथा फॉर्म रहे, है ना, तो ये आपका रहेगा प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में is am are plus V four, is am are plus V four रहे तो ये रहेगा प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में। ओके, इज एम आर के बाद verb का चौथा फॉर्म रहे तो इसे हम लोग कहेंगे कि ये इस तरह से हम लोग देख लेंगे कि यह होता है present continuous tense. Present continuous tense का अगर आपको पेसिव बनाना हो तो क्या करना होगा कि इसके जो ऑब्जेक्ट हैं, इसके ऑब्जेक्ट को क्या करना है, एज ए सब्जेक्ट लिख लेना है, प्लस है ना is am are, is am are plus being, being इसमें लगता है कंटिन्यूअस बनाने के लिए बीइंग को जोड़ देना है, being plus plus V three plus object plus rest. Okay, तो इस तरह से जो है कि आप जो है कि सब जो है कि इसमें जो है कि आप लोग इसका पैसिव बना लीजिएगा, है ना। तो is am are plus V four इसका हुआ एक्टिव फॉर्मेट, और is am are plus being plus V three इसका हुआ पैसिव फॉर्मेट। तो ये चीज़ को आप लोग ध्यान रखिए और आसानी से जो है कि एक्टिव से पैसिव और पैसिव से एक्टिव आप चेंज कर सकते हैं। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का स्ट्रक्चर देखते हैं तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का स्ट्रक्चर होगा सब्जेक्ट प्लस हैज या हैव लगता है, हैज या have plus V three plus object plus rest. Okay, ये आपका जो है कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के बारे में मैंने बताया था कि जो, जो है कि परफेक्ट टेंस में ऐसे सेंटेंस को रखा जाता है जो कि आपका जो है क्या कि जो कार्य समाप्त हो चुका है, जो भी कार्य जो है कि पूर्ण रूप से समाप्त हो चुका है, पूर्णतः समाप्त हो चुका है, ऐसे कार्यों को, ऐसे वाक्यों को परफेक्ट टेंस के अंतर्गत रखा जाता है। तो परफेक्ट टेंस के अंतर्गत में मैंने बताया था कि इसमें प्रयोग होता है वर्ब का तीसरा फॉर्म, है ना, सब्जेक्ट प्लस हैज या हैव प्लस we three, है ना। ठीक, जहां परफेक्ट आ जाएगा, जहां पे मैंने बताया था परफेक्ट टेंस में वर्ब थ्री का प्रयोग होता है, कंटिन्यूअस टेंस में we four होता है, है ना, ये तो याद रखना आप लोगों को, है ना। और परफेक्ट कंटिन्यूअस, यहाँ पे परफेक्ट कंटिन्यूअस भी शब्द आ रहा है तो कंटिन्यूअस जहाँ शब्द आ जाएगा तो वहाँ पे we four का प्रयोग होता है। ठीक, तो अब देखिए ये तो एक्टिव फॉर्मेट बता रहे हैं, इसका पैसिव में देखते हैं क्या होगा। पैसिव में आप लोग देखिए तो सब्जेक्ट या जो ऑब्जेक्ट है इसका ऑब्जेक्ट एज ए क्या आ जाएगा, सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट के रूप में यूज करेंगे, प्लस क्या आ जाएगा has have, has have plus been plus V three. Okay, तो ये जो है आपका फॉर्मेट हो गया पैसिव का, है ना, पैसिव का फॉर्मेट हो गया। Object as a subject has have तो रहेगा ही, एक जो है कि ये शब्द जुटेगा बिन, बिन याद रखिएगा पैसिव में एक शब्द जुड़ता है बिन, है ना, परफेक्ट के लिए, तो ना has have plus been plus V three, ये आपको याद रखना है, हैज have, हैज या have plus been plus V three. तो इस तरह से आप लोग इसका जो है कि आप आराम से बना लीजिएगा पैसिव, है ना। अब देखते हैं अगला perfect continuous tense, present perfect continuous tense का स्ट्रक्चर होगा सब्जेक्ट प्लस हैज या have plus been plus V four plus object plus rest. Okay, ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस का है, है ना। अब इसका जो है कि प्राय आपको इसका जो है कि वॉइस पैसिव बनाने के लिए नहीं मिलता है, प्राय आपको ज़्यादा इसके एग्जाम्पल्स भी नहीं दिखेंगे, लेकिन फिर भी अगर इसकी पैसिव बनाने की आवश्यकता पड़ी तो हम लोग इसका पैसिव किस तरह से बनाएंगे देख लेते हैं, है ना। इसका पैसिव बनाने के लिए आप लोग क्या करना होगा, इसके ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट रूप में रखना होगा। ओके, प्लस हैज तो रहेगा ही, हैव तो रहेगा ही, हैज हैव है ना, बीन भी रहेगा ही, बीन के साथ एक शब्द आएगा जो कि इसको कंटिन्यूअस शो करेगा, वो होगा बीइंग, है ना। Been plus being plus V four plus object plus rest. इस तरह से हम लोग जो है कि इसका परफेक्ट कंटिन्यूअस भी बना लेंगे। ओके, अब सिंपल पास्ट टेंस में, सिंपल पास्ट टेंस में हम लोग देखेंगे इसका स्ट्रक्चर क्या होता है। मैंने बताया था कि सब्जेक्ट के बाद, सब्जेक्ट के बाद verb टू रहे, है ना। सब्जेक्ट के बाद verb टू या verb थ्री, मैंने बताया था कि verb टू या verb थ्री इसलिए बोला था मैंने क्योंकि प्रायः जो है आप लोग देखेंगे कि verb, verb टू और verb थ्री लगभग एक जैसा होता है, इसलिए मैंने बोला था कि सब्जेक्ट के बाद, सब्जेक्ट के बाद verb टू या verb थ्री रहे, है ना, तो वह टेंस जो होता है सिंपल पास्ट टेंस में होगा, है ना। verb टू और verb थ्री रहे तो वह सिंपल पास्ट टेंस में रहेगा। सिंपल पास्ट टेंस को आप लोगों को पूरा ध्यान में रखिएगा क्योंकि सिंपल पास्ट टेंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे जो है कि कंफ्यूजन ज़्यादा मिलता है और इससे एक ना एक सवाल जरूर रहता है सिंपल पास्ट टेंस से। तो subject plus verb two plus object plus rest, इसका तो ये होगा आपका। ओके, अब देखिए इसका हम लोग जो है ऑब्जेक्ट जो है पैसिव बनाएंगे तो इसके ऑब्जेक्ट को क्या करेंगे हम लोग, ऑब्जेक्ट को एज ए सब्जेक्ट रखेंगे, object as a subject plus was, was और वर लगेगा, वॉज वर प्लस वॉज या वर प्लस verb थ्री लगेगा। Okay, plus object plus rest. Okay, अब देखते हैं हम लोग ये चीज सिंपल पास्ट टेंस को आपको ध्यान में रखना है, नहीं तो सिंपल पास्ट टेंस जो है कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। सिंपल पास्ट टेंस का स्ट्रक्चर एक बार फिर देख लिए, सब्जेक्ट के बाद verb टू या verb थ्री रहे तो वह सिंपल पास्ट टेंस होता है। और मैंने बताया था कि सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद verb वन या verb फाइव रहे, सब्जेक्ट के बाद वर्ब वन या वर्ब फाइव रहे तो वह सिंपल प्रेजेंट टेंस होता है, है ना। और सब सब्जेक्ट के बाद वर्ब टू या वर्ब थ्री रहे, है ना, तो वह सिंपल पास्ट टेंस होता है। तो ये चीज़ अगर जैसे ही आप जो है कि सेंटेंस को पहचान लिए कि किस टेंस में होता है तो आपको इसके आसानी से इसका पैसिव बना लीजिएगा, है ना। तो क्या करना है कि ऑब्जेक्ट को पहले रख लेना है, object as a subject plus was या were plus V three plus object plus rest. अब आते हैं पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में। पास्ट कंटिन्यूअस टेंस का होगा सब्जेक्ट प्लस वॉज या were plus V four plus object plus rest. Was या were plus V four plus object plus rest ना। अब इसका जो है हम लोग क्या करेंगे, पैसिव बनाएँगे। तो ऑब्जेक्ट को क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट के रूप में रखेंगे, object as a subject plus was या वर, वॉज या वर प्लस we three आएगा ही। We three आने से पहले हम लोग एक शब्द लगाएँगे, क्योंकि कंटिन्यूअस है, कंटिन्यूअस है तो इसमें लगाएँगे बीइंग, है ना, being plus V three plus object plus rest. Okay, अब आते हैं हम लोग पास्ट परफेक्ट टेंस में। परफेक्ट का बारे में तो मैंने बताया था कि परफेक्ट बेहद आसान है, जब पास्ट रहेगा तो हैड आएगा, ओके, प्रेजेंट रहता तो हैज या हैव, फ्यूचर आएगा तो शैल हैव या विल हैव, है ना। तो यहाँ पे पास्ट है तो हैड लगाए, हैड के बाद क्या होगा, बी थ्री होगा, V three plus object plus rest. Okay, subject plus had plus V three plus object plus rest, ये आपका हो गया पास्ट परफेक्ट टेंस, है ना, हैड प्लस वी थ्री। इसका अगर आपको पैसिव बनाना है तो इसके ऑब्जेक्ट को क्या कीजिए, सब्जेक्ट के रूप में रखिए, ओके, प्लस हैड बीन आ जाएगा, बीन लगेगा, plus had been plus V three plus object plus rest. तो ये आपका स्ट्रक्चर हो गया हैड बीन we three, है ना, had been plus V three, ये आपका जो है इसका पैसिव हो जाएगा, हैड प्लस वी थ्री का पैसिव होगा had been plus V three. Okay, ये आपका हो गया past perfect tense. Past perfect tense के बाद हम लोग देखेंगे पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस को। पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का स्ट्रक्चर अगर देखते हैं तो subject plus had been plus V four plus object plus rest, ये होता है, है ना, had been plus V four, ये आपका होगा पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस का, है ना। इसका अगर आप लोगों को बनाना है पैसिव तो ऑब्जेक्ट को एज ए सब्जेक्ट रखिए प्लस हैड, ये ये मैंने बताया था कि परफेक्ट कंटिन्यूअस का ज़्यादातर पैसिव नहीं मिलेगा। अगर मिलेगा तो किस तरह से बनाना है ये देख लो, है ना। ऑब्जेक्ट प्लस ऑब्जेक्ट ऐसे सब्जेक्ट कर दिए, हैड बीन और एक और वर्ड जोड़ लीजिए, had been being plus V three plus object plus rest. Okay, अब हम लोग आते हैं सिंपल फ्यूचर टेंस में। सिंपल फ्यूचर टेंस का स्ट्रक्चर क्या आता है? सब्जेक्ट प्लस सेल या will plus verb one plus object plus rest, है ना। तो ये आसान है। इसमें देखिए कि सेल या विल, इसको मॉडल वर्ब भी बोलते हैं। और मॉडल वर्ब का जब मॉडल वर्ब वाले सेंटेंस का जब हम लोग पैसिव बनाते हैं तो मैंने बताया था कि इसके बाद जो है कि बी, एक बी वर्ड जोड़ लेने से आसानी से बन जाएगा। तो इसके ऑब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट के रूप में रख लेते हैं। उसके बाद है ना सेल या विल तो रहेगा ही, ये मॉडल वर्ब है, shall will can may might, इसके साथ और बी जोड़ लेते हैं, सेल या will plus be plus V three plus object plus rest. Okay, देखेंगे future continuous tense. Future continuous tense में जो है कि बेहद ही आसान है कि सब्जेक्ट रहेगा, सब्जेक्ट के बाद सेल या विल, आप लोग तो मालूम है सेल या विल रहता है। सेल या विल रहने के बाद आपका एक जो है वर्ड आएगा बी, ये याद रखना है, बी रहता ही है, रहता है, प्लस बी फोर आएगा, प्लस ऑब्जेक्ट प्लस रेस्ट होगा, है ना। तो सेल या will plus B four, है ना, बी प्लस बी फोर, है ना, तो ये रहता है। इसके बाद आपको जो है कि इसका अगर पैसिव बनाना है तो पैसिव देखिए कैसे बनेगा। इसके ऑब्जेक्ट को क्या करना है, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट के रूप में लिख लेना है, प्लस सेल या विल, सेल या विल को, सेल या विल को जो है कि इसके बाद बीइंग जोड़ लेंगे, बीइंग जोड़ने के बाद है ना भी थ्री लगेगा, plus object plus rest, object plus rest ये रहेगा। तो इसमें ध्यान दीजिएगा कि सेल के, सेल विल के बाद बीइंग आएगा, है ना, यहाँ पे सिर्फ बी है और यहाँ पे बीइंग आएगा। ओके, तो बीइंग आएगा plus V verb three plus object plus rest, इसको ध्यान में रखिएगा। अब आप लोग जो है कि फ्यूचर परफेक्ट टेंस को देखिए। फ्यूचर परफेक्ट टेंस का जो होता है सब्जेक्ट प्लस सेल या will, सब्जेक्ट प्लस सेल या will plus have आएगा, okay, plus V three plus object plus rest. ये बात समझ में आया? सेल या विल मैंने बताया था कि परफेक्ट है तो परफेक्ट में जो है कि प्रेजेंट का परफेक्ट होगा हैज हैव या हैज या हैव, है ना, और पास्ट का परफेक्ट में आएगा हैड, और फ्यूचर का परफेक्ट में आएगा शैल हैव या विल हैव, तो यही चीज को देखना है यहाँ पे शैल हैव या विल हैव आ रहा है, plus V three plus object plus rest. अब यहाँ पे जो है कि आप लोग इसका पेसिव देखिए, पेसिव में इसके ऑब्जेक्ट को क्या करना है, सब्जेक्ट के रूप में लिख लेना है। ओके, प्लस, प्लस क्या करना है, इस शैल और विल रहेगा ही, प्लस हैव को रखना ही है। एक शब्द जुटेगा यहाँ पे बिन, एक शब्द जुटेगा बिन, इसको जोड़ लीजिए, plus V, V three plus object plus rest, बाकी सब वही रह जाएगा, सिर्फ एक शब्द यहाँ पे जो है हैव के बाद बिन जुटेगा, ये बात ध्यान रखिएगा। परफेक्ट में, परफेक्ट में आप देख रहे थे प्रेजेंट परफेक्ट में भी आपका क्या दिखा कि has have plus V three था एक्टिव में, पैसिव में हैज बिन या हैव बिन, है ना। तो उसी तरह से यहाँ पे बिन शब्द जुटेगा, ध्यान रखिएगा, है ना। तो फ्यूचर परफेक्ट टेंस में आप लोगों को देखने के लिए मिला shall will plus have plus V three, और इसका जैसे ही पैसिव बनाइएगा यहाँ पे शैल विल, शैल या will plus have plus been, ये बिन जुड़ जाता है। ओके, अब आते हैं इसका हम लोग फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में। परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में मैंने बताया था कि परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का ज्यादातर पैसिव नहीं मिलता है, लेकिन अगर आपको बनाना पड़े तो आप कैसे बना सकते हैं ये चीज देखिएगा। अभी मैंने पहले एक्टिव का स्ट्रक्चर लिखता हूँ। एक्टिव का स्ट्रक्चर होगा सब्जेक्ट प्लस शैल या विल, शैल या विल प्लस हैव, शैल या will plus have plus been plus V four plus object plus rest. मैंने बताया था कंटिन्यूअस जहां भी रहेगा, कंटिन्यूअस रहेगा तो वी फोर आएगा ही आएगा। ओके, तो वी फोर आ गया, ये एक्टिव फॉर्मेट में बता रहा था। पैसिव फॉर्मेट में तो आपको एक ही चीज याद रखना है, एक ही फॉर्म आता है, हमेशा एक फॉर्म आएगा, वो भी वी थ्री आता है। तो आप देख लेते हैं इसका पैसिव क्या बनेगा। पैसिव इसका भी देखिए, इसमें कुछ नहीं है खास, एक चीज एक शब्द जुटता है जो कि इसको पैसिव बना देगा। सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट को क्या करना है, सब्जेक्ट के रूप में रखिए, object as a subject, shall या विल जो प्रयोग होगा करना है, प्लस हैव तो लगेगा ही, प्लस बीन तो लगेगा ही, एक शब्द और आ जाएगा यही being, B E I N G, यही कंटिन्यूअस को शो करने के लिए बीइंग लगाएंगे, बीइंग के बाद V three plus object plus rest, है ना। और इस तरह से हम लोग देखें, ये पूरे बारह टेंस का स्ट्रक्चर मैंने देखा है, है ना।
हम लोगों ने देखा क्या कि जहाँ पे जो है क्या कंटिन्यूस जहाँ पे है कंटिन्यूस के एक्टिव फॉर्म में आपका बी फोर का प्रयोग होगा, परफेक्ट में बी थ्री का प्रयोग होगा। यहाँ भी कंटिन्यूस है, परफेक्ट है, लेकिन फिर भी कंटिन्यूस है। वास्तव में ये वाक्य कंटिन्यूस ही होता है। मैंने बताया था कि परफेक्ट नहीं होता है, वास्तव में ये कंटिन्यूस ही होता है, तो इसलिए यहाँ पे भी बी फोर का प्रयोग होगा ये एक्टिव फॉर्म में। जबकि पैसिव फॉर्म में सब में पैसिव में जो है बी थ्री का ही प्रयोग होता है। ये सब, ये बात तो आपको समझ में आई, आ गई होगी, है ना। तो बी थ्री का प्रयोग होता है। तो इस तरह से आज हम लोग जो है रिवीजन किए, जितना भी मैंने पढ़े थे टेंस में और वॉइस में जितने भी चीज़ को पढ़े थे सारे स्ट्रक्चर को रिवीजन किए हैं। और हम लोग इसको जो है कि थोड़ा कल एक दो रिवीजन और कर लेंगे तो कि हम लोगों को किसी तरह की दिक्कत ना हो। तो आप लोग थोड़ा सा कंसस हो जाइए और पढ़िए और घर में ही रहिए। और अभी तो कोई जो है क्या कि कोई तरह का लॉकडाउन समाप्त होने वाली आशंकाएं और आसार नहीं आ रही है, तो देखिए क्या होता है। और मैं कहूँगा कि आप लोग कोशिश कीजिए और घर में ही थोड़ा तैयारी कीजिए और पढ़िए।